करनाल के रहने वाले सत्रह वर्षीय आकर्ष कौशल ने एक वेबसाइट तैयार की है, जिसके माध्यम से आप घर पर बैठे ही करनाल में कोरोना का क्या स्टेटस है उसकी जानकारी हासिल कर सकते हैं। बस आपको अपने कंप्यूटर पर आकर्ष द्वारा तैयार की गई करनाल कोविड डॉट इन नामक वेबसाइट पर जाना है। प्रतिदिन कोरोना के कितने मामले आ रहे हैं और कोरोना से कैसे बचा जा सकता है, यदि कोरोना हो जाता है तो उसका उपचार क्या है, इन सब की जानकारी इस वेबसाइट पर उपलब्ध है। आकर्ष द्वारा करीब एक माह की मेहनत के बाद इस वेबसाइट को तैयार किया गया है। पूरे हरियाणा में केवल करनाल में ही ये वेबसाइट उपलब्ध है। करनाल के बाद कुछ दिन पहले अंबाला प्रशासन द्वारा आकर्ष को उनके लिए भी वेबसाइट तैयार करने के लिए कहा गया था, जिसे आकर्ष द्वारा एक सप्ताह में तैयार कर दिया गया है। आकर्ष के माता पिता करनाल के जाने माने डॉक्टर्स हैं, लेकिन आकर्ष का कहना है कि वह जीवन में डॉक्टर नहीं बल्कि कंप्यूटर साइंस की तरफ जाना चाहता है और इसी में अपना कैरियर बनाना चाहता है। आकर्ष की इस वेबसाइट का करनाल प्रशासन के साथ साथ आईएमए करनाल तथा स्वास्थ्य विभाग भी लाभ ले रहा है।
दोस्तों, मैं हूं तरुण मदान और आप इस समय देख रहे हैं Samachar Express. मैं आपको बता दूं कि मैं इस समय मौजूद हूं करनाल के सेक्टर सेवन में और जिनसे मैं बात करने का भी प्रयास करूंगा, जिनसे मैं आपकी बातचीत भी करवाऊंगा, वो मात्र एक सतारह साल के युवा हैं और उन्होंने एक ऐसी साइट वेबसाइट बनाई है जिसका कि इंतज़ार लोगों को था। लेकिन बात वहाँ पर आती है, कहा यह जाता है कि अगर कुछ करने का जुनून हो तो पूरी कायनात शिद्दत से उसके साथ आती है और यहाँ पर पूरी कायनात ने इनकी मदद की और इन्होंने पूरी शिद्दत से, पूरे जुनून से ऐसा काम कर दिखाया जिसकी वेबसाइट, इनकी जो बनाई गई जो वेबसाइट है उसको हमारे करनाल के उपायुक्त निशांत कुमार यादव भी लॉन्च कर चुके हैं। इसके अलावा करनाल आईएमए का भी इनको सपोर्ट मिला है। अब आईएमए के अलावा दूसरे डिस्ट्रिक्ट भी, दूसरे डिस्ट्रिक्ट भी इनकी साइट को पसंद करने लगे हैं। मैं इनसे बात करने का प्रयास करूंगा। मैं आप सबसे पहले इनका परिचय करा दूं। इनका नाम है आकर्ष कौशल। इनके पेरेंट्स, इनके माता और पिता दोनों करनाल के जाने पहचाने डॉक्टर हैं। गगन, डॉक्टर गगन कौशल और डॉक्टर आरती कौशल इनके माता पिता हैं। उनका पूरा इनको सपोर्ट रहा है। इनका ये भी कहना है कि बचपन से माता पिता का पूरा सपोर्ट रहा है और इनका जो सपना है वो कंप्यूटर साइंस में आगे जाने का। आकर्ष जी, अब आप ये बताइए कि आपने कौन सी साइट को बनाया था?
करनाल कोविड डॉट इन के नाम से साइट है। किसी भी वेब ब्राउज़र से आप इसको एक्सेस कर सकते हैं और ये सारा कोविड के ऊपर डाटा देता है, कितने केसेस हर दिन हो रहे हैं, टोटल केसेस कितने हैं और सारा ट्रेंड बताता है, ग्राफ्स हैं, प्लॉट्स हैं, तो उसमें आप हर एक दिन का डाटा देख सकते हैं। उसके बाद ये कुछ गाइडलाइंस भी बताता है जो ऑर्गेनाइजेशन ने सबमिट की हुई है कि आपको किस तरीके से अपने आप को प्रिवेंट करना है कोविड से। और साथ में जिन लोगों को, जिनकी भी कोई टेस्ट हुई है कोविड की, वो अपनी रिपोर्ट्स चेक कर सकते हैं यहाँ पे S R F I D डाल के। और उसके बाद हमें सारे इसमें मेन सेंटर्स जहाँ पे टेस्टिंग है, जहाँ पे कोई भी हेल्पलाइन है, उन सब के भी इसमें जानकारी है।
आकर्ष जी, आपकी उम्र अभी मात्र सतारह साल है, इलेवेंथ स्टैंडर्ड में आप पढ़ते हैं, करनाल से पढ़ाई पूरी करने के बाद अब आपने दिल्ली में एडमिशन लिया हुआ है।
हाँ जी। हाँ जी।
सर, आपको ये साइट बनाने की जो मोटिवेशन थी ये कहाँ से मिली थी? आपने सबसे पहले क्या सोचा था और क्या आपके मन में आया था कि आप इसको अपने सपने को फुलफिल कर पाएंगे?
आ, मेरे को सेवेंथ क्लास से ही कोडिंग में बहुत इंटरेस्ट था और मैंने स्टार्ट वेब डेवलपमेंट से किया था। तो मेरे पापा मम्मी ने जब भी मतलब ये कोविड आया तो उन्होंने उसकी सारा डाटा रखा हुआ था और उनके साथ में कोई बुलेटिन था तो उसके साथ डाटा लिया और I M A करनाल के साथ डाटा लिया। तो उससे मैंने सोचा कि क्यों ना एक ऐप बनाई, वेबसाइट बनाई जाए। एक पूरे इंडिया की तो थी लेकिन कोई एक स्पेसिफिक जगह की जैसे करनाल की है ऐसी कोई नहीं थी, तो मैंने सोचा क्यों ना बनाया जाए, लोगों को काफ़ी मदद मिलेगी और हम कोविड को कम कर सकेंगे और उससे लड़ सकेंगे।
सर, अगर जो आपकी है करनाल कोविड डॉट इन के नाम से साइट है, क्या कोई भी आम इंसान अगर जिसने टेस्ट करवाया है या जिस अगर वो ग्राफ देखना चाहता है करनाल में आज की डेट में कोरोना क्या स्टेटस, तो वो इस पर जाकर क्लिक करके उस सारा डाटा को ऑब्जर्व कर सकता है और वो अपनी रिपोर्ट भी चेक कर सकता है।
हाँ जी, हाँ जी, यस, ये बिल्कुल पॉसिबल है।
क्या ऐसा पॉसिबल है?
उसमें S R F I D आपको सिर्फ होनी चाहिए आपके पास, आपको सिर्फ वो एक इनपुट देना है और आपकी पी डी एफ जनरेट हो जाएगी, आप उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं, सारा डाटा आपको दिख जाएगा, ग्राफ्स का सब कुछ। सिर्फ एक वेबसाइट पे जाना है, करनाल कोविड डॉट इन।
सर, आपको कितना समय लगा था इस साइट को बनाने में?
एक महीना।
एक महीना। और इस एक माह के दौरान जो आपकी स्टडी थी क्या वो डिस्टर्ब हुई थी या आपने दोनों को इकट्ठे कोरिलेट कोरिलेट किया?
दोनों को इकट्ठे ही किया था। हाँ, जब मेरे को थोड़ा फ्री टाइम मिल रहा था मैंने तभी बनाया था, स्टडीज़ को कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया और जितना भी फ्री टाइम था सारा इसमें ही लगाया। उसके बाद ये वेबसाइट बनाई एक महीने के अंदर।
अगर हम बात करें आज की रेट में, आज की रेट में अगर आपकी जो साइट है प्रतिदिन कितने लोग इसको देखते होंगे?
अभी तो थोड़ा कम हो गया क्योंकि कोविड थोड़ा डिक्लाइन है, लेकिन अब हज़ार के आसपास आ जाते हैं।
प्रतिदिन हज़ार के आसपास वो करते हैं। सर, करनाल के अलावा किसी अन्य डिस्ट्रिक्ट में भी इस, इस साइट का निर्माण किया गया या किसी ने आपसे टाई अप करने का प्रयास किया कि आकर्ष जी हमें बताइए कि हम भी अपने डिस्ट्रिक्ट के लिए इस साइट को प्लान करना चाहते हैं?
हाँ जी, अम्बाला के लिए भी मैंने एक वेबसाइट बनाई थी। उसमें आप सिर्फ अम्बाला के जो लोग हैं उनके लिए स्पेसिफिकली जो वहाँ के टेस्टिंग हुई है वहाँ के रिपोर्ट्स के लिए वो वेबसाइट बनाई थी। उनका भी यही था कि वहाँ पे भी कोई वेबसाइट नहीं थी, तो वो भी चाहते थे कि वो भी किसी को अपने लोगों को रिपोर्ट दे सकें, तो फिर उन्होंने मुझे कांटेक्ट किया तो मैंने वो बना के दी थी।
सर, जो जितनी जानकारी मेरे मुझे है, मेरे हिसाब से उस समय जब करनाल में कोविड जब शुरू शुरू में कोविड ने अपना कहर बरपाया था, उस समय क्या था, यहाँ पर सिर्फ नेगेटिव्स की जो रिपोर्ट्स आ जाती थी, पॉजिटिव की रिपोर्ट्स नहीं आती थी। लेकिन जो आपकी साइट है उसके माध्यम से क्या नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों की रिपोर्ट्स आ जाती हैं?
हाँ जी, आपका जो भी टेस्ट में रिज़ल्ट आया है आपका सब कुछ आ जाएगा उसके अंदर, सारे जो भी डाटा वो देते हैं जो टेस्टिंग सेंटर, वो सब कुछ दिख जाता है।
सर, आपके माता पिता दोनों कर, डॉक्टर्स हैं, आपके मन में क्या क्या भविष्य में आप भी डॉक्टर बनना चाहेंगे कि आप कोई अनदर लाइन चूज़ करना चाहते हैं?
नहीं, मैं कभी भी डॉक्टर में कोई इंटरेस्ट नहीं था। मेरे को हमेशा से कंप्यूटर्स और गैजेट से बहुत वो इंटरेस्ट मिलता था, तो मैंने शुरू से ही डिसाइड किया था मेरे को कंप्यूटर साइंस ही करनी है और अभी मैं वही उसके आगे ही तरफ पढ़ रहा हूँ उसके लिए।
तो सर, अगर अब बात करें, अगर कोई दूसरे डिस्ट्रिक्ट आपसे टाई अप करने का प्लान करते हैं या आपसे बातचीत करते हैं, तो क्या आप उनके लिए भी साइट बनाने का बनाने का काम करेंगे?
हाँ जी, क्योंकि एक बार जब साइट बन गई है तो मेरे को सिर्फ कुछ ही चेंजेस करने हैं एक दूसरी सिटी के लिए बनाने के लिए, तो ज़्यादा उसमें कुछ काम नहीं है, थोड़ा सा ही काम होगा, हल्का सा बस एक दो दिन या शायद मैक्सिमम एक हफ्ते के अंदर वो बन जाएगी।
सर, शुरू शुरू में साइट बनाने में किन किन मुसीबतों का या किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ा था?
कभी कभी थोड़ा बहुत करना पड़ा था, कुछ कुछ चीज़ें इम्प्लीमेंट करनी बड़ी मुश्किल थी और डाटा लेना मुश्किल था। शुरू शुरू में डाटा बहुत डिले हो रहा था तो उसके लिए हमें बार बार वेट करनी पड़ती थी कब आता है, लेकिन धीरे धीरे वो प्रोसेस स्मूथ हो गया और अब आराम से मिल जाता है।
अब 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 सारा डाटा आराम से मिल जाता है।
हाँ जी, हाँ, मिल जाता है।
बिल्कुल सर, अब सारा डाटा आराम से आपको मिल जाता है। इस साइट को बनाने में सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण योगदान आपके परिवार में किसका रहा, किसने आपको मोटिवेट किया, किसने आपको मॉरली सपोर्ट भी किया?
मेरे पापा का था, उन्होंने ही सारा क्योंकि डाटा दिया और उनका कि इस तरीके से होनी चाहिए ताकि लोगों को सबसे ज़्यादा हेल्प मिले, तो उसी को देख के मैंने वेबसाइट बनाई थी। और मेरे पापा को बहुत सपोर्ट था, मेरी मम्मी का भी, वो मेरे को कहती थी कि हाँ ये अच्छा काम है, करते रहो। और पापा का तो सबसे ज़्यादा वही सपोर्ट था, डाटा और सब कुछ उन्होंने दिया था।
सर, करनाल उपायुक्त निशांत कुमार यादव ने आपकी साइट को लॉन्च किया था। इसके अलावा आईएमए और इसके अलावा जो करनाल के civil surgeon doctor Yogesh Sharma ने भी आपसे बात की थी, उन्होंने भी आपसे कुछ डाटा अपडेट करवाने के लिए डिमांड किया था। उनकी आपने कैसे और कब हेल्प की थी?
उनका वही था, जैसे आपने कहा कि नेगेटिव पहले सिर्फ वही रिपोर्ट्स आ रही थी, पॉजिटिव नहीं आ रही थी, तो कह रहे थे कि लोगों को पता नहीं चल रहा है कि मतलब रिपोर्ट्स नहीं आ रही, उनके पास कोई डाटा है, एक मतलब एक पेपर की तरह नहीं है, तो उनका कि एक वो आप डाल सकते हो तो वो करके देखो, तो फिर मैंने वो किया था और अब पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं जो भी आपका रिजल्ट है।
मतलब जो आप, आप सिविल सर्जन साहब ने जो आपसे मांगा था, समय मांगा था आपका, या उन्होंने आपसे जो भी डिमांड की थी कि आप हमारी इस तरह से हेल्प कर दीजिए, आपने उनकी हेल्प की और उसके उसके परिणाम स्वरूप अब ये डाटा पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों का निकलना सुचारू रूप से चालू हो चुका है।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
हरियाणा में अभी फ़िलहाल करनाल और अम्बाला दोनों डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जहाँ पर इस तरह की साइट का निर्माण किया गया है। सर, अगर हम अम्बाला की जो आपने साइट बनाई थी उसका क्या नाम रखा गया था?
उसका नाम sir Ambala Covid dot in है।
Ambala Covid dot in. और करनाल की करनाल कोविड
करनाल उसका सॉरी अम्बाला वाली Ambala Covid nineteen report dot in और करनाल वाली है करनाल कोविड डॉट इन।
सर, अब आप अपनी उम्र के बच्चों से, आज के आप मात्र सतारह साल के हैं, आपकी एज में बच्चे मैक्सिमम टाइम्स खेलों में या इधर उधर घूमने फिरने में डिवोट कर देते हैं। आपने छोटी सी उम्र में नया काम करके दिखाया, एक बड़ा काम करके दिखाया, हमारे करनाल का नाम रोशन किया, ठीक है। आप कौशल फैमिली से हैं तो आपने अपने नाम को चरितार्थ भी किया और कौशल भी अपने अपने कौशल का परिचय भी दिया। आप ऐसे युवाओं से क्या अपील करना चाहते हैं?
मैं वही कहूँगा कि अपने पैशन को परस्यू करो और उसके लिए जो भी चाहिए उसकी तरफ करो। ज़्यादा अब खेलना कूदना भी ज़रूरी है, लेकिन उसकी ये नहीं कि आप स्टडीज़ कॉम्प्रोमाइज़ कर दो और अपना पैशन छोड़ ही दो। जो भी आप करना चाहते हो उसके लिए आप जितना जल्दी स्टार्ट करोगे उतना आप ज़्यादा सक्सेसफुल होगे।
थैंक यू. देखिए, ये थे मेरे साथ मात्र सतारह वर्षीय आयु के आकर्ष उप्पल। इन्होंने एक साइट बनाई थी Karnal Covid dot in dot in. इसके अलावा पूरे हरियाणा में करनाल के अलावा एक अम्बाला डिस्ट्रिक्ट ऐसा है जहां पर इनके द्वारा बनाई गई साइट पर काम किया जा रहा है। इनकी साइट के माध्यम से कोई भी व्यक्ति कोविड की रिपोर्ट को, कोविड के स्टेटस को, कोविड की ग्राफ को जज कर सकता है, चेक कर सकता है। घर बैठे कंप्यूटर पर क्लिक कर कर वो चेक कर सकता है। इनके द्वारा जो भी इनकी इनकी युवा वर्ग युवा वर्ग के ऐसे बच्चों से अपील है कि खेलना कूदना भी ज़रूरी है, लेकिन अपने पैशन को ज़रूर उजागर करें और जो भी उनके अंदर हुनर है उसको बस सिर्फ निखारने की ज़रूरत है। और इनके अंदर जो हुनर था उनको निखारने का काम किया इनके माता पिता ने। ये अपने इस कौशल का श्रेय सबसे पहले अपने माता पिता दोनों को देते हैं, जिन्होंने इनको मॉरली सपोर्ट भी किया। मैं Tarun Madan, senior camera person Sunny Chaudhary के Samachar Express के लिए धन्यवाद।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।